सो हेलो फ्रेंड, अब इस साइड को भी देख लीजिए भाई, शूज किस तरीके से साफ हो जा रहा है। चाहे कितना भी स्टेन लगा है, उसमें कालापन लगा है, गंदगी लगी है, तो ये बहुत ही आसानी से साफ हो जा रहा है। और तो और इससे पर्स भी साफ हो जा रहा है भाई। ये एक ऐसी पॉलिश है भाई जो व्हाइट शूज को एकदम नया बना दे रही है भाई। जब ये डब्बा दिखा रहा है ना बंदा, तो ऊपर साफ लिखी हुई है चाइनीज लैंग्वेज। क्या लगता है आपको, क्या ये हमारे गंदे शूज साफ कर पाएगा? तो देरी किस बात की है फ्रेंड, इस चाइनीज प्रोडक्ट को भी देख लेते हैं मंगा के। तो चलिए फ्रेंड, मंगाते हैं इस प्रोडक्ट को और देखते हैं इसकी सच्चाई। इसके अलावा डब्बे में और कुछ भी नहीं मिलता है। सो फ्रेंड, यहां पर हमारे पास आ गया है white shoe cleaner. Totally Chinese language है, एक इंग्लिश का वर्ड लिखे हुए जो जिसमें लिखा हुआ है White shoe cleaner. तो चाइनीज प्रोडक्ट है, इस प्रोडक्ट का भरोसा क्या है यार, चले तो चांद तक, ना चले तो शाम तक। तो ये कहावत आपने सुनी होगी। इसमें चाइनीज लैंग्वेज लिखी हुई है, तो मैंने इसको ट्रांसलेट किया। इसमें लिखा हुआ था कि बच्चों की पहुंच से दूर रखें, एंड ये खाने पीने का प्रोडक्ट नहीं है, ये सिर्फ एक पॉलिश है, शूज पे लगानी है, उसको थोड़ा सा रफ करना है, फिर उसके बाद एक तौलिए से पोंछ लेना है भाई। तो एड में भाई किसी भी तरीके का कोई तौलिया नहीं दिखाया गया था और सेम प्रोडक्ट है, नेचुरल तरीके से बना हुआ है। इसमें नारियल का तेल, पता नहीं क्या क्या पड़ा हुआ है भाई। सो फ्रेंड, यहाँ पर देखिए 260 ग्राम, लगभग 250 ग्राम से ऊपरी, ठीक है, प्लस इसमें 10% एक्स्ट्रा दे रखा है इन्होंने। तो कुछ इतना बड़ा, मेरे हाथ के साइज, मतलब हाथ के बराबर एक मुट्ठी में इस तरीके से आ रहा है। अब चलिए इसको खोल के देखता हूं मैं, इसके अंदर है क्या। ढक्कन, एंड भाई ये स्पंज मिल जाता है इसमें, इसके ऊपर एक कैप लगी हुई है। <laughs> देखना भाई, इसके अंदर स्मेल भी आ रही है। हम्म, स्मेल ठीक है गाइस। जो हेयर बैग्स होते नहीं है बालों में लगाने वाले, ये उसी तरीके का लग रहा है। यहाँ पर आप देख लीजिए फ्रेंड, ये देखिए, मैं आपको थोड़ा सा इसको कुरेद कर दिखाऊं, ये देखिए है क्या भाई। इसको छूने पे ना तो ये पानी पानी हो जा रहा है। अगर देखिए मैं इस तरीके से छू रहा हूं, फिर उसके ऊपर ऐसे ऐसे कर रहा हूं, तो यहाँ पर मुझे हल्का सा जो है पानी पानी महसूस हो रहा है। अगर इससे शूज साफ होते हैं तभी मैं ये आपके लिए रेकमेंड करूंगा। सब कुछ आपके सामने होगा, बने रहिएगा वीडियो में। तो चलिए मैं लेके आता हूं शूज। सो फ्रेंड, यहां देखिए, इससे भी ज्यादा गंदे शूज हो सकते हैं, यहाँ चारों तरफ से देखिए, ठीक है। तो इस पे भी स्टेन लगी हुई है, काफी ज्यादा है। तो चलिए देखते हैं इस प्रोडक्ट की सच्चाई। ये है इसके लगाने का तरीका। ये स्पंज लिया, कुछ इस तरीके से रगड़ा, ठीक है। मैं भाई अच्छा खासा लगाऊंगा, ये देखिए लगाने में कोई भी कमी नहीं रखना है मुझे, ताकि पता तो चले कि ये काम करता है कि नहीं करता है। क्या लगता है काम करेगा? तो चलिए मैं इसको लगाता हूं। ये देखिए गाइस, अभी जो है, ओहो भाई कुछ <laughs> सफेदी तो आ रही है यार गाइस।
है सफेद, मतलब यार इस, इसके ऊपर एक कोट चढ़ रहा है, ये वाला ये साफ नहीं हो रहा है। फ्रेंड यहाँ पर हमारे पास है White shoe cleaner and यहाँ पर है एक देसी ब्रश। तो अब देखेंगे भाई ये देसी ब्रश अच्छा काम करता है या फिर ये अच्छा काम करता है। तो चलिए फ्रेंड इन दोनों के बीच कंपैरिजन कर लेते हैं। सो फ्रेंड यहाँ पर देख लीजिए अभी शूज में जो है कितनी स्टेन लगी हुई है। या इधर वाला जो एरिया है ये हम साफ करने वाले हैं White shoe cleaner से, ठीक है। बाकी इधर का एरिया करेंगे हम ब्रश से साफ। इसमें एक भी रुपया आपका खर्च नहीं होने वाला है। और इसमें भाई अभी रुपया बताऊंगा मैं कितने खर्च हो रहे हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड इसको हमने लगा लिया स्पॉन्ज में और अब भाई हम लगाते हैं इसमें एंड भाई तगड़े करके लगाते हैं भाई, थोड़ा हार्ड तरीके से। सो फ्रेंड जैसा कि उसमें बोला गया था भाई कि एक जो है कपड़े से साफ कर लेना है, तो अभी जो है हम इसको कपड़े से साफ करने वाले हैं। तो रिजल्ट आपके सामने है, यहाँ पर आप देख लीजिए भाई इसने कैसा काम किया है, हालांकि बिल्कुल क्लीन कर दिया है। तो चलिए अब बारी है इस ब्रश की, तो इसको भाई हम थोड़ा सा गीला करके लाया हूं मैं। तो अभी यहाँ पर देख लीजिए गाइस, अभी आप कितना भी इसको रगड़ेंगे, कितना भी इसको रगड़ेंगे भाई, लेकिन वो वाली बात नहीं आ पाएगी जो White shoe cleaner से बात आई है। यहाँ पर देखिए गाइस मैंने इसको अच्छा खासा रगड़ा, बट ये वाला एरिया जो है ज्यादा क्लीन लग रहा है ब्रश के मुकाबले। नीचे के सोल पे तो काम कर रहा है बट ये ऊपर के सोल पे काम कर पाएगा। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं गाइस। तो चलिए इस पे भी हम ट्राई करके देखते हैं और ये भी देखते हैं कि भाई ये ऊपर का एरिया जो है साफ कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कपड़ा लगा हुआ है तो इस पे इतने अच्छे से इसने वर्क नहीं किया है। तो चलिए मैं एक बार चमड़े के जूते पे देख लेता हूँ भाई। तो चलिए इस पे देख लेते हैं भाई एक बार लगा के। यहाँ पर आप रिजल्ट देख लीजिए। फिलहाल अभी मैं इसको जो है कपड़े से साफ करके दिखा देता हूँ आपको कि कैसा काम किया है इसने इस पे। सो फ्रेंड यहाँ पर देख लीजिए, हालांकि इसने काम किया भाई, जितनी भी गंदगी थी तो आप जो है इजीली इससे साफ कर सकते हैं। तो बिफोर आफ्टर का आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो डिफरेंस जो है आपके सामने है। ठीक है फ्रेंड। फ्रेंड अब बात करें कि इसने कैसी सफाई की, तो यहाँ पर आप सोल देख सकते हैं एकदम क्लीन हो गया है। और जो ज़्यादा गहरा जो ब्लैक कलर का सोल हो जाता है ना, ब्लैक ब्लैक लग जाता है, चाहे वो आपके टायर लग जाते हैं सोल पे, कुछ भी हो जाता है, या फिर किक मारते हैं बाइक का ब्लैक हो जाता है, उस तरीके का जो कलर इस पे लगता है भाई तो वो साफ नहीं कर पाता है। एंड जो इस पे जो गंदगी लग जाती है, जो पानी की गंदगी, धूल मिट्टी जो भी लग जाती है, तो वो तो इससे बहुत ही ईजिली जो है साफ हो जाती है। और दूसरी चीज ये है भाई कि अगर आपका शूज कुछ इस तरीके का है और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का कपड़ा लगा हुआ है ना उस पर, तो अगर आप चाहें कि ऊपर का हिस्सा भी साफ हो जाए भाई, तो भाई ऐसा नहीं है। अगर White shoe cleaner तो भले ही है ये, बट ये जो कपड़ा है ये ना ऊपर का, तो ये उसको और भी ज्यादा मैला कर देगा और आप, अगर आपने ये लगाने की कोशिश की स्पंज इसमें। गाइस, आपके ये उस काम में आ सकता है जैसे इमरजेंसी में आपको कहीं जाना है और आपके शूज हैं गंदे, तो ऐसे में अगर आप गीला कपड़ा उस पर लगाएंगे तो भाई व्हाइट शूज पे अगर आप गीला कपड़ा मारेंगे तो भाई उसमें जो है कहानी खराब हो जाती है एंड व्हाइट शूज जो है वो आपका और भी ज्यादा गंदा हो जाता है। तो ऐसे में भाई ये उसके लिए तो बढ़िया है। तो इमरजेंसी में अगर आप कहीं जा रहे हैं तो आप इससे जो है रफ करके साफ कर सकते हैं एंड जो गंदगी है वो नहीं फैलेगी। तो ये लिक्विड जो होता है जब इसमें लगता है भाई तो ये गीला हो जाता है। जब ये गीला होता है तो उस पर से गंदगी को जो है खींचता है। जब गंदगी खींचती है भाई तो इसमें जो है सारी गंदगी इसमें आ जाती है। बस बात यह है कि फैलती नहीं है गंदगी। अगर आप ये स्पंज लेके सर्फ लगा के इस तरीके से रगड़ देंगे ना तो ये भी बढ़िया काम करेगा, आपको दो सौ अस्सी रुपए फेंकने की जरूरत नहीं है। फ्रेंड इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, अगर आपको परचेस करना है तो वहां से जाके आप इसको इजीली परचेस कर कर सकते हैं। बाकी आपको कैसा लगा ये प्रोडक्ट कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद, thank you, bye bye.